एक तरफ जहार राफा के भीतर इसराइली सेना पर हमास दनादन गोले बरसा रहा है वही दूसरी तरफ उत्री इसराइल धीरे धीरे हिजबुला के साथ जंग की ओर बढ़ रहा है क्योंकि लेबनान बॉर्डर से सटी इसराइली चौकियों पर हिजबुला एक के बाद एक बड़े बड़े हमले कर रहा है और इन हमलों के बीच इसराइली फॉज उत्री बॉर्डर पर बुरी तरहा से उलच चुकी है और इन हमलों के बीच एक बार फिर से हिजबुला ने IDF को देहला कर रख दिया है 21 मई 2024 को हिजबुला ने लेबनान बॉर्डर से लगी इसराइली सेना की कई सैने चौकियों पर बंबारी की है हिजबुला का कहना है कि उसके लड़ाकों ने अलमाजर पोजिशन पर कोले बारूट से हमला किया इसके अलावा कैरेंटिना हिल में तो इसराइली सेना के जमावडे पर बड़ा हमला किया गया है हिजबुला का दावा है कि उसने कबजे वाले शीबा फार्म्स में रुविसत अलकरान पर गाइड़ेड मिसाइले भी दागी है बड़ी बात ये है कि इस हमले में पहले हिजबुला ने अलरहेब साइट पर रॉकेट और गोला बारू दागा था हिजबुला के इन हमलों को लेकर लिबनानी मीडिया अलमयादीन ने अपनी रिपोर्ट में कहा कि दो बच कर तीस मिनट पर हिजबुला ने अलरहेब साइट पर रॉकेट और गोला बारू दागना शुरू कर दिया था इस से पहले दोपहर एक बजे रूचत अलकरान में आईडियाफ पर गाइड़ेट मिसाईल एदागी गई और इसके बाद दोपहर करीब तीन बच कर पांच मिनट पर अलरहेब साइन ने अड़े के पास इसराइली सेना के जमावडे पर फिर से हमला किया गया और इस हमले के बाद शाम करीब चार बजे हिजबुला ने मलीक या सेनने अड़े पर भी हमला किया है और इसके पैतालिस मिनट बाद यानि चार बज कर पचास मिनट पर अलमारेज सेनने अड़े पर हिजबुला के लड़ाकों ने ताबर तोड हमले कर दिये और शाम पाँच बजे जिब्दीन बैरिक पर हमला होता है और उसके ठीक 20 मिनट बाद कैरेंटीना हिल पर हिजबुला के गोले बारूद बरसने लगते है वहीं हिजबुला का ये भी कहना है कि उसने आल रहेप सेनने अड़े पर रोकेट और गोल अबारूद दागा है जैसे ही उनकी आवाजा ही शुरू हुई वैसे ही उनके उपर रोकेट हमला कर दिया गया आपको बता दे कि हिजबुला ने रमीम और जिब्दीन बैरिक और अल रहेप सेनने अड़े पर हमले का वीडियो जारी किया है हिजबुला के इस वीडियो में साफ दिख रहा है कि कैसे एक रोकेट बॉर्डर पार करते हुए पहाडियों पर बनी एक बिल्डिंग पर जा गिरता है और फिर उसमें एक बहुत बड़ा धमाका होता है लेकिन इस सब के बीच इसराइल के मिलिटरी विशेशग्य एलन बेंड डेविट का कहना है कि हिजबुला अब अपने ड्रोन्स में एक रेडार सिगनेचर इस्तिमाल कर रहा है जो इसराइल के स्वान ड्रोन जैसा है जिसकी वज़ा से इन्हें इंटरसेप्ट कर पाना बेहद मुश्किल हो रहा है पाना बेहद मुश्किल हो रहा है